हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो देखिए, आज की सब्ज़ी स्पेशल होने वाली है। इसे हम बिना ग्रेवी बनाए बनाएँगे। देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है, एकदम यमी लग रही है और बहुत डिलीशियस लग रही है। बनाने में बहुत ईजी है, कुछ भी मेहनत नहीं करनी है, कुछ भी झंझट नहीं है, बिल्कुल आसानी से बन जाएगी। तो पहले हम क्या करेंगे, दस से बारह काजू ले लेंगे और तीन सूखी मिर्च ली है मैंने और दो तीन टेबल स्पून दूध ले लेंगे ठंडा। इन सबको मिक्सी में डाल के फाइन पेस्ट बना लेंगे। फिर एक टमाटर लिया है, उसका डंठल कट करेंगे और इस तरीके से तीन कट मार के मोटा मोटा काट लेंगे इसको। फाइन चॉप नहीं करना है, रफली चॉप करना है बस। शिमला मिर्च को इस तरीके से काट लेंगे। एक यहाँ शिमला मिर्च ली है मैंने और दो प्याज लिए हैं, उनको भी इस तरीके से काटेंगे और चार टुकड़े कर लेंगे और इस तरीके से इसके स्लाइसेस अलग अलग कर लेंगे ताकि लुकिंग में अच्छे दिखेंगे। ये देखिए मैंने सारे स्लाइसेस अलग कर लिए। अब 200 ग्राम पनीर लिया है मैंने, उसको भी इस तरीके से क्यूब्स में कट कर लेंगे। तो पनीर मैंने सारा कट कर लिया है लगभग लगभग। तो अब हम क्या करेंगे, इसको बनाने के लिए आपको कुछ भी झंझट की ज़रूरत नहीं है, ना तो आपको मिक्सी में पीसना पड़ेगा कुछ, ना ही हो और उसमें ग्राइंडर में घिसना पड़ेगा, ना ही ग्रेटर से घिसना पड़ेगा। फिर ऐसे ही बन जाएगा इजी वे में। फिर मैंने फिर यहाँ मैंने पचास ग्राम दही लिया है, उसमें मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, एक चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फिर उसमें हमारी शिमला मिर्च डालेंगे, टमाटर, प्याज और पनीर कटा हुआ और दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का और हरी मिर्ची का पेस्ट। एक चम्मच डाल देंगे हम गरम मसाला। आपकी चॉइस अगर आप स्किप करना चाहते हैं गरम मसाला तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर इस तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे चम्मच की हेल्प से। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसाले भी मिल जाएँगे और दही भी हमारा अच्छे से मिल जाएगा, पनीर की कोटिंग हो जाएगी और सब्जियों की भी अच्छे से कोटिंग हो जाएगी। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। फिर गैस ऑन कर देंगे, उस पर एक कढ़ाई रख देंगे, उस पर आधा कप तेल डाल देंगे। तेल ज़्यादा नहीं लेना है, कम भी नहीं लेना है। तो मैंने आधा कप यहाँ पे सरसों का तेल डाला है, दो हरी इलायची डाली है और एक चम्मच जीरा डाला है। और डायरेक्ट हमारे जो दही में मैरिनेट की हुई सब्ज़ी थी और पनीर था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी कि यार गरम तेल में डालेंगे तो फट जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। रीज़न पता है क्या है कि हम जब दही में सारे मसाले घोल देंगे ना, उसकी वजह से हमारा दही थिकनेस ले लेगा और उसकी वजह से दही बिल्कुल भी नहीं फटेगा। अगर हम दही को बिना मसाले घोले हुए डालते तो वो ज़रूर से फट जाता तेल में डालते गरम गरम तेल में, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होएगा। फिर हम इसको चलाते रहेंगे, रेगुलर चलाओ आपकी मर्ज़ी है, छोड़ के चला लो आपकी मर्ज़ी है, कोई दिक्कत नहीं है, फटेगा नहीं दही, बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हम डाल दिए इसको और इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे। तो मसाले वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है, हमने उधर ही सब डाल दिया था और कुछ भी ऐड नहीं करना है इसके अंदर। तो ये अच्छा बॉयल आ गया है इसके अंदर, आप देख पा रहे होंगे अच्छे से उबल रही है सब्ज़ी हमारी। तो इसको पकने देते हैं।
फिर हमारे जो काजू का और जो लाल मिर्च का पेस्ट बनाया था स्टार्टिंग में उसको ऐड कर देंगे। दो चम्मच मैंने यहाँ पे वो पेस्ट डाला है, इससे ग्रेवी में अच्छी थिकनेस आ जाएगी। तो मैंने पेस्ट ऐड कर दिया है, फिर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे हाफ़ कप और सौ एमएल के लगभग मैंने यहाँ पे ठंडा पानी डाला है। तो पानी डाल के मिक्स कर देंगे इसको अच्छे से और इसको कवर कर देंगे और पाँच मिनट लो फ्लेम पे पकने देंगे। ये देखिए तेल हमारा रिलीज़ हो गया है, मतलब मसाला पकने को तैयार है। तो एक बार मिक्स कर देंगे अच्छे से और फिर थोड़ा सा ढक के इसको अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए मसाले में से तेल अलग होना स्टार्ट हो गया है। फिर मैंने इसको दो मिनट ढक के पकाया लो फ्लेम पे, बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि नीचे नहीं लगेगा। फिर गैस ऑफ़ कर देंगे और हरे धनिए के पत्ते डाल देंगे थोड़े से। तो आप इसको बनाने में कम से कम सात आठ मिनट लगती है। तो ये मैंने सर्विंग बाउल में इसको सर्विंग कर दिया है। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है, एकदम यमी लग रही है, सुंदर लग रही है। तो बिल्कुल भी इजी है ना बनाना, बिल्कुल भी झंझट नहीं है, कुछ भी काटना पीटना नहीं है और ना ही ग्राइंड करना है, ना ही ग्रेवी बनानी है, ना ही कुछ पकाना है, बस सीधा दही में घोल दो सब चीज़ों को और बना लो। तो इजी वे में बन जाती है और खाने में तो लाजवाब लगती है, एकदम अलग सा यूनिक सा टेस्ट आता है। तो आप भी बनाओ, खाओ पियो, खुश रहो। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.